गुड मॉर्निंग सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम आपको जानकारी देते हैं सरकार के द्वारा दी जा रही तरह तरह की सुविधाओं के बारे में, विभिन्न सरकारी योजनाओं के बारे में, बहुत सी ऐसी बातें जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी और लाभदायक होती हैं। तो आज आपको हम बताने जा रहे हैं कि सरकार जो है पचास हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपये की F.D देगी पहली बेटी होने पर। तो आइए जान लेते हैं इसके बारे में संपूर्ण जानकारी, पात्रता की शर्तें क्या है और किस तरह से किस आधार पर पहली बेटी होने पर सरकार पच्चीस हज़ार रुपये की F.D देने वाली है। तो जानकारी अच्छी लगे तो इसे अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि जिनके घरों में पहली बेटी हुई है उन्हें इस योजना का लाभ मिल सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है लेटेस्ट अपडेट। प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड में पंजीकृत श्रमिकों के घर बेटियाँ पैदा होने पर पच्चीस हज़ार रुपये की F.D का लाभ मिलेगा। यानी वो मजदूर जो कि प्रदेश के भवन निर्माण कल्याण बोर्ड में पंजीकृत हैं, जो पंजीकृत श्रमिक हैं और भवन निर्माण के कार्य में लगे हुए हैं, उनके घरों में अगर बेटियाँ होंगी तो पच्चीस हज़ार रुपये की F.D का लाभ मिलेगा। जिनके घर में पैदा होने वाली दो बेटियों को इसका लाभ दिया जाएगा। ये लाभ सिर्फ उन श्रमिकों को दिया जाएगा दिया जाएगा जो कल्याण बोर्ड पर एक साल से पंजीकृत हैं। प्रदेश सरकार ने पंजीकृत श्रमिकों को लाभ देने के लिए विभिन्न योजनाएँ चला रखी हैं। इसमें रजिस्ट्रेशन कराने वाले श्रमिकों को तीन हज़ार रुपये की आर्थिक मदद देने के साथ घर में बेटी की किलकारी गूंजने पर पच्चीस हज़ार रुपये की F.D का लाभ देने के लिए बालिका आशीर्वाद योजना चलाई है। तो आपको बता दें कि ये योजना उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई जा रही है। योजना का नाम है बालिका आशीर्वाद योजना और इसमें लाभ उन्हीं श्रमिकों को मिलेगा जिन्होंने श्रमिक कल्याण बोर्ड में अपना रजिस्ट्रेशन करा रखा है।